Mexican Tomato Rice with Beans Mexican Tomato Rice with Beans बनाने की विधी एक गर्म पान में ओलिव ओल डाल कर तेज़ पत्ता, कटे हुए लहसन और प्यास डाल कर मिलाएं इसके बाद काली मिर्च पाउडर नमक, टोमाटो प्यूरी, जीरा पाउडर, ओरिगेनो डाल कर हलका मिलाते रहने चूले की आच बिलकुल धीमी हो इस समय, अब उबाले हुए राजमा, एक चोथाई कप, चाहे तो वेच या फिर नन वेच, जो चाहे आप डाल सकते हैं और अब भिगोए हुए चावल, जिसे करीब 20 मिनर पहले हमने भिगोया है इसे मिलाते हुए कुछ देर बाद आच धीमी कर ढकन लगा कर इसे पकने दे जब यह पक जाए ढकन निकाल कर एक बार देख लें और चला कर चोला बंद कर दें लेकिन इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दे रेस्टिंग के लिए रेस्टिंग के बाद इसमें उपर से लाल और हरा शिमला मिच इसके कटे हुए टुकडे डाल कर मिलाने के बाद गर्मा गर्म थाली में निकाल कर फरोसे